तो दोस्तों आज है 9 सितंबर यानि कि बोली उट के सबसे बड़े खिलाड़ी अक्षे कुमार का जनम दिन जिया दोस्तों आपको बता दे कि आज हमारे बोली उट के खिलाड़ी अक्षे कुमार 53 साल के हो चुके और उनके जनम दिन के मोके पर अक्षे कुमार के जितने भी फेंस है उन सभी फेंस ने सोसल मीडिया हेंडल्स पर एक बड़ा रिकोड बना दिया है जिया दोस्तों आपको बता दे कि कल अक्षे कुमार के फेंस ने 8 बजे से एक ट्रेंड सुरू किया था जिस ट्रेंड में उन्होंने एक टेक को ट्वीट करना सुरू किया था और उस ट्वीट का नाम था हेपी बर्थडे अक्षे कुमार और दोस्तों आपको जानकर खुसी ह लेने होगी कि अक्ष्यकुमार के fans ने हैपी बर्थडे अक्ष्यकुमार का जो tweet था उसे इतना जादा trend किया कि अक्ष pigumar के नाम bollywood का एक बड़ा record हो चुका है जिया दोस्तों आप Peak चांगवा कि अक्ष्यकुमार के फेंस ने हैपी बर्थडे अक्ष्यकुमार वाला जो ट्वीट था वो इतना ज़्यादा किया है कि इसको टोटल एक मिलियन ट्वीट्स मिल चुके हैं यहां दोस्तों आपको बता दे कि भोली ओट की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ जब किसी सूपरिश्टार के जन्मदीन के मोके पर उसको बर्थडे विश्यस में लगभग एक मिलियन से ज़्यादा ट्वीट मिल चुके हैं आपको बता दो दोस्तों इससे पहले सबसे ज़्यादा ट्वीट किये गए थे सारुक खान के जन्मदीन के मोके पर जब सारुक खान के फेंस ने हैपी बर्थडे सारुक खान का टेग ट्रेंड किया था और उस टेग पर टोटल लगभग 7 लाग लोगों ने ट्वीट किये थे लेकिन दोस्तों अब अक्षे कुमार के फेंस ने फेंस ने हेप्पी वर्थडे सलमान खान नाम का ट्रेंड ट्वीटर पे ट्वीट किया था और उसे लगभग 5,30,000 लोगों ने ट्वीट किया था वही नमबर 2 पर आप आचुके है सारुक खान जहां है टोटल ट्वीट 7 लाग वही अक्षे कुमार नमबर 1 पर आचुके है 10 लाग से भी ज़्यादा ट्वीट के साथ तो दोस्तों अक्षे कुमार तो बोक्स ओफिस पर रिकोर्ड तोड़ते ही रहते हैं लेकिन इस बार अक्षे कुमार ने नहीं उनके फेंस ने ट्वीटर पे एक बड़ा रिकोर्ड सेट कर दिया है तो आप देखते हैं दोस्तों जो अक्षे कुमार के फेंस ने इतना बड़ा रिकोर्ड बनाया है तो इस रिकोर्ड को आने वाले समय में कौन से सूपरिश्टार के फेंस तोड़ पारते हैं वेसे दोस्तों आपको क्या लगता है हमें कमेंड बोक्स में कमेंड करके जरूर बताए साथ इसाथ कमेंड बो इसके आलावा हमारे इस चेनल एके भी मिडिया को सब्सक्राइब जरूर करें